मुंबई की लोकल ट्रेन अब लोकल नहीं रहेगी हो सकता है कि जल्द ही लोकल में अधिक भीट के समय आपको अपनी यात्रा के लिए ज्यादा किराया चुकाना पड़े बता दें कि मुंबई उपनगरी रेलवे को पिछले दो-तिन वर्षों में लगबग 3-4,000 करोड रुपय को वार्षिक नुकसान हुआ है इस नुकसान की भरपाई के लिए ही यह विकल खोजा जा रहा है इस नए विकल पे अनुसार ओला उबर की तर्च पर रेलवे किराय की दरें अलग-अलग समय पर अलग-अलग रखने का प्रस्ताव रेलवे प्रशासंदोरा रखा गया है आईए जानते हैं क्या है यह प्रस्ताव इस प्रस्ताव के तहट उला उबर की तर्च पर भीड को देखते हुए रेलवे की किराये बदल जाएंगे प्रते दिन भीड की वक्त रेलवे से सफर के लिए अधिक किराया देना पड़ेगा भीड न होने पर ट्रेन का किराया मूल टिकट दर ही होगा यदि किसी कारण वर्ट ट्रेन रद्ध हो जाती है तो पूरा किराये यात्रियों को वापस कर दिया जाएगा लास में जा रहे हैं तो ठीक और दूसरे उपाय है दूसरे उपाय से जो उस लास को पूरा किया जाए लेकिन गरीब जन्ता पर इस तरह से अधिभार लाद करके जो कि रेलेस होई ब्यक्ति यात्रा करता है जो कि गरीब हो तो उनके उपर इस तरह से अधिभार लादना एक तरह से तूगल की फर्मान होगा और हम लोग इस तरह के कोई प्रपोजा ले दे आता है रेले का हम लोग मिल करके उसका फिरूद करेंगे मुझे वो ठीक नहीं लग रहा है प्रपोजाल लॉस में चल रही है तो उसका खाली रेट बढ़ा देने से क्या हैगा हर समय रेट बढ़ा दो पिर टाइम का क्या मतलब है जो पैसेंजर जाता है अब जिस बोगी में समझो की 70 आदमी की सीट रहती है उसमें देर सो तीन सो लोग जाते हैं तो कैसा रेलेवे का में को नहीं समझ में आता कि कैसा उनको नुक्सान या गाटा रहता है फिर बढ़ा निससे क्या पाज़ा है अगर वो बढ़ा हो जब पुब्लिक को आराम से जाने को मिलेगा तो बढ़ा हो ना हम पुब्लिक तो ऐसे करता है तो पुब्लिक पुब्लिक करता नहीं है खाली पैसे के लिए करता है नहीं हम का जाएगा का चलेगा हम लोग उसको पैसे के बढ़ा है शुपिता करता नह इसके साथ ही वन नेशन वन काड यहोजना को भी अमल में लाए जाने पर विचार किया जा रहा है यदि यह प्रस्ताव मानिक किया जाता है तो अधिक वो कम भीड के वक्त रेलवे किराये में वदलाव की सूचना जारी कर दी जाएगी ऐसे में उला और उबर की तरह सुपावर शाम की भीड के वक्त रेलवे किराये की दरे बदल जाएगी कैमरामेन दीपकु पाध्या के साथ मैं विनो जादो सुर्क्यानीज मूंगे